इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Wheezal Zincum Aceticum Dilution 201 homeopathic उपचार है, जिसके उपयोग की एक विस्तृत श्रृंखला है। अवसाद से जुड़े लक्षणों में संकेतित और सिरदर्द के इलाज में उपयोगी है। कानों की सूजन से राहत देता है और गले की खराश और पाचन संबंधी विकारों का इलाज करता है। इसका उपयोग दस्त और मूत्र संबंधी विकारों के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, इसका उपयोग अवसाद के इलाज के लिए किया जा सकता है और ये सिरदर्द के लिए एक शक्तिशाली उपाय है। दो, दांत दर्द और गले की खराश के साथ पूर्व की सूजन से राहत मिलती है। तीन, पूरे शरीर में ठंड के साथ खट्टी डकारें आना जैसे पेट संबंधी विकारों के उपचार में सहायक। चार, उल्टी और पेट के पाचन के साथ मतली का इलाज करने में मदद करता है। पाँच, पेट में चुभने वाले शूल से राहत दिलाता है। छह, मूत्रमार्ग में काटने की अनुभूति के साथ दस्त और मूत्रमार्ग के संकुचन के उपचार में अत्यधिक प्रभावी। सात, पीठ में गोली लगने के दर्द से राहत मिलती है और ऊर्जा का स्तर बढ़ता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।